आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक इन्वेस्टमेंट सेविंग स्कीम के बारे में, जिसमें आप इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म पीरियड में एक अच्छा कॉर्पस बिल्ड कर सकते हैं। तो कौन सी है स्कीम और हम इस स्कीम में कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, इन सभी बातों को जानेंगे आज के इस वीडियो में। हम बात कर रहे हैं ELSS स्कीम के बारे में। इसका पूरा नाम है इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम। जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा होगा, ये स्कीम इक्विटी लिंक्ड है। इक्विटी लिंक्ड यानी कि इसमें जो मिलने वाला इंटरेस्ट होता है, बेनिफिट होता है, वो मार्केट लिंक्ड होता है। नॉर्मली हम म्यूचुअल फंड को हम सिर्फ एक इन्वेस्टमेंट की तरह ही देखते हैं, लेकिन ELSS mutual fund में हम इन्वेस्टमेंट के साथ ही साथ अपना टैक्स भी बचा सकते हैं। ELSS mutual fund में हमें मॉडरेट रिस्क के साथ हाई रिटर्न देखने को मिल जाता है। यहाँ पे हमारा पैसा फंड मैनेजर के द्वारा हमारा रिटर्न और इन्वेस्टमेंट दोनों को मैनेज किया जाता है। आइए अब जानते हैं ये स्कीम आखिर काम कैसे करता है। तो ELSS mutual fund के तहत हमारा इन्वेस्ट किया हुआ पैसा फंड मैनेजर के द्वारा डिफरेंट डिफरेंट कंपनी के स्टॉक में इन्वेस्ट किया जाता है और हमें उसके हिसाब से रिटर्न देखने को मिल जाता है। जब हम डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि हमारे पास ना इतना टाइम होता है और ना ही हमारे पास स्टॉक मार्केट का नॉलेज होता है, इसलिए हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना हमारे लिए बेस्ट होता है। इसमें हमारा फंड मैनेजर हमारे पैसे को अलग-अलग जगह इन्वेस्ट करते हैं और उसके रिटर्न हमें मिलते हैं। अगर आपका इन्वेस्टमेंट के साथ अपना टैक्स बचाना चाहते हैं तो आप ELSS mutual fund में इन्वेस्ट करना आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है। अब जानते हैं ELSS scheme में इन्वेस्ट करने के क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। सबसे पहला एडवांटेज तो यही है कि इस स्कीम में हमें हाई रिटर्न देखने को मिल जाता है। इसमें हमें ऑन एन एवरेज 15% से लेकर 20% तक रिटर्न देखने को मिलता है, जो कि किसी भी सेविंग स्कीम से काफ़ी ज़्यादा होता है। इसलिए ये स्कीम रिटर्न के मामले में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। सेकेंड, नॉर्मली ज़्यादातर लोग इस स्कीम में इन्वेस्टमेंट टैक्स सेविंग के लिए ही करते हैं। इसमें इन्वेस्टमेंट करने पे हमें इनकम टैक्स के Section 80 C के तहत एक फाइनेंशियल ईयर में 1.5 लाख रुपए तक टैक्स बेनिफिट देखने को मिल जाता है। थर्ड, अगला फ़ायदा ये है कि हमको इस स्कीम में इन्वेस्ट करने पे मॉडरेट रिस्क देखने को मिल जाता है, क्योंकि हम डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में हम इन्वेस्ट नहीं करते हैं, हम म्यूचुअल फंड के थ्रू इस स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं, इसलिए हमें इस स्कीम में मॉडरेट रिस्क देखने को मिल जाता है और हमें यहाँ पे हाई रिटर्न भी देखने को मिल जाता है। फोर्थ, इसमें हमारे द्वारा इन्वेस्ट किया गया पैसा बहुत तेज़ी से कंपाउंड होता है और कंपाउंडिंग की वजह से बहुत तेज़ी से ग्रो भी करता है, जिससे कुछ ही टाइम के बाद हमें अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न दिखने लगता है। फिफ्थ, इसका अगला फ़ायदा यह है कि इसमें लॉक इन पीरियड इस स्कीम का 3 साल का होता है, यानी कि एक लॉन्ग टर्म सेविंग स्कीम है जिसमें इन्वेस्ट किया हुआ पैसा 3 साल के बाद ही आप निकाल सकते हैं। अगला फ़ायदा इस स्कीम का यह है SIP और lumsump. आप इस स्कीम में SIP के थ्रू या lumsump दोनों तरीके से ही आप इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
अब आप इस इमेज के थ्रू देख सकते हैं और इन तीनों स्कीम को कंपेयर करके देख सकते हैं कि हमें किस स्कीम में इन्वेस्ट करने पे हमें कितना ज़्यादा रिटर्न देखने को मिलेगा। सबसे पहले बात करें रिस्क की, तो पीपीएफ में हमें लो रिस्क देखने को मिल जाता है, वहीं एनपीएस में हमें मॉडरेट रिस्क देखने को मिलता है, ELSS स्कीम में भी हमें मॉडरेट रिस्क देखने को मिल जाता है। बात करें रिटर्न की, तो पीपीएफ में हमें सात परसेंट से लेकर आठ परसेंट तक रिटर्न देखने को मिलता है, वहीं एनपीएस में हमें बारह परसेंट से लेकर पंद्रह परसेंट के बीच में रिटर्न देखने को मिलता है और ELSS स्कीम में हमें पंद्रह परसेंट से लेकर बीस परसेंट के बीच में रिटर्न देखने को मिलता है। अब बात करते हैं टैक्स बेनिफिट की, तो हम इन तीनों स्कीम में डेढ़ लाख रुपए तक टैक्स बचा सकते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में। और लास्ट बात करते हैं टैक्सेबल रिटर्न के बारे में, तो पीपीएफ पे हमें जो मेच्योरिटी में पैसा मिलता है वो बिल्कुल फ्री होता है, वहीं एनपीएस पे भी मिलने वाला पैसा हमें बिल्कुल फ्री होता है, लेकिन ELSS पे मिलने वाले पैसे पे हमें दस परसेंट का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन देना पड़ता है। लेकिन ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन तभी देना पड़ता है जब आपका प्रॉफिट एक लाख रुपए से ज़्यादा हुआ हो तभी। अब जानते हैं कि ELSS में हम कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इसमें आप दो तरीके से इन्वेस्ट कर सकते हैं। फर्स्ट है SIP, सेकेंड है lumsump. lumsump में हमें एक बार में इन्वेस्टमेंट करना होता है और SIP में हम थोड़ा-थोड़ा इंस्टॉलमेंट के रूप में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया था, इस स्कीम का लॉक इन पीरियड तीन साल का होता है। चाहे आप इस स्कीम में SIP के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हो या lumsump के थ्रू एक बार में इन्वेस्ट कर रहे हो, आप तीन साल से पहले आप इस स्कीम से अपने पैसे को विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। अब जानते हैं कि ELSS scheme कितने टाइप का होता है। तो ELSS scheme basically तीन तरह के होते हैं। फर्स्ट है dividend fund, second growth fund और third dividend reinvestment fund. सबसे पहले जानते हैं डिविडेंड फंड के बारे में। तो डिविडेंड फंड में आपको समय समय पर इन्वेस्टमेंट का डिविडेंड मिलते रहता है। ये वाला फंड लोग कम ही चुनते हैं क्योंकि इसमें हमें कंपाउंडिंग का फ़ायदा देखने को नहीं मिलता है। सेकेंड ग्रोथ फंड, इसमें हमें डिविडेंड टाइमली नहीं मिलता है, बल्कि आपके पैसे कंपाउंड होकर इन्वेस्ट होते रहते हैं और इसमें कंपाउंडिंग इफेक्ट की वजह से आपके पैसे मल्टीपल होते रहते हैं और आपका पूरा पैसा बढ़ता रहता है। अगला है डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट फंड। अब इसमें जो आपको डिविडेंड मिल रहा होता है आप उसको री इन्वेस्ट कर सकते हैं। जब आप ऐसा करेंगे तो आपका लॉक इन पीरियड री इन्वेस्टमेंट की डेट से शुरू हो जाएगा। इसका मतलब जैसे जैसे आप री इन्वेस्टमेंट करते जाएंगे आपका लॉक इन पीरियड बढ़ता जाएगा। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि हम अपना पैसा लार्ज कैप में इन्वेस्ट करें, मिड कैप में इन्वेस्ट करें या स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करें। लार्ज कैप में रिस्क की बात करें तो यहाँ पे रिस्क बहुत कम होता है, वहीं मिड कैप की बात करें तो यहाँ पर रिस्क मॉडरेट देख, देखने को मिल जाता है, वहीं स्मॉल कैप की बात करें तो यहाँ पर रिस्क हाई देखने को मिल जाता है। मेरी माने तो आपको हमेशा अपना पैसा बैलेंस फंड में अपना इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि बैलेंस फंड इन तीनों का मिक्सचर होता है। वहाँ पे आपको कम रिस्क भी देखने को मिलता है और साथ ही साथ आपको रिटर्न वहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो और ELSS scheme के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल चुकी होगी।
अगर आप भी किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप ELSS स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इन्वेस्टमेंट की ऐसे ही नई वीडियो में।